Hello everyone, welcome back my dear students. Students, पिछले वीडियो में हमने जो हमारी poem कंप्लीट की थी, जो कि थी Beauty, आज हम उसके question answers करने जा रहे हैं। तो students, let's start today's video. Students, मुझे उम्मीद है कि आपने जो हमारी poem है, जो हमने लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन की थी, उसकी आपने वो अच्छे से समझ ली होगी। तो चलो हम क्वेश्चंस करेंगे। आई होप कि आपने अच्छे से समझा होगा, तो क्वेश्चन के साथ ही आप अच्छे से आंसर कर पाओगे। तो let's start today's video my dear students. Question number first, what are the various things of beauty the speaker has seen? Question number first हमारा ये कह रहा है, what are the various things of beauty the speaker has seen? जो हमारा स्पीकर है, यानी कि जो हमारा शायर है, पोइट है, उसने कौन सी कौन सी चीज़ों की Beauty देखी है। वो बहुत सारी चीज़ें जो हैं, वो कौन से कौन सी चीज़ें हैं, जो कौन से बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी Beauty उसने देखी है। ठीक है, हमने समझा है अच्छे से। तो चलो शुरू हो जाते हैं फिर। The speaker has seen the beauty of the dawn. जैसे हमने अच्छे से समझा है, आपको याद होगा। तो क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि जो स्पीकर है, जो हमारा पोइट है, तो क्या देखा उसने, has seen the beauty of dawn and sunset. जैसे मैंने कहा, चढ़ते हुए सूरज की Beauty उसने देखी और गुरूब होते हुए सूरज की Beauty भी उसने देख ली। ठीक है, यहाँ तक हमने अच्छे से समझ लिया है। और क्या देखा, the beauty of the daffodils, जो नरगिस के फूल है उनकी खूबसूरती भी देखी। Springing grass and April rain, जो अप्रैल के महीने में वो छोटा छोटा जो ग्रास आता है उसकी Beauty भी देखी। अप्रैल में जो वो हल्की हल्की बारिश हो रही है उसका मज़ा भी देखा, उसकी Beauty भी देखा। Beautiful sound of the blossoms, जो ब्लूज में जो कलियाँ वो गीत गाती है उनका जो साउंड होता है, जो उनका वो ब्यूटीफुल साउंड होता है, वो भी अच्छे से सुना है इसने। एंड सी, समंदर के वो सॉन्ग, समंदर जो गीत गा रहा था वो भी अच्छे से समझ लिया है, वो भी अच्छे से देखा है शायर ने। And the beauty of lands along the sea shore, और क्या देखा, और इसने देखा जैसे हमने poem में पढ़ा था कि जब वो समंदर में कहीं जाया करता था तो वो अजीब अजीब जगहों को देखा करता था। तो ये सारी चीज़ें हैं जिन जिन चीज़ों को हमारा जो स्पीकर है वो देखा करता था, उसने देखा। ठीक है, तो चलो दूसरा क्वेश्चन के जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा, what are the loveliest things, loveliest of all these things God has shown to the poet. ये जो हमारा पोइट है उसको खुदा ने ऐसा कौन सा चीज़ दिखाया है जो पोइट को लगता है कि वो सबसे ज़्यादा खूबसूरत है। समझ में आ रहा है ना, हमने पढ़ा ना poem में। हाँ, चलो आंसर की ओर चलते हैं।
The loveliest of all these things that God has shown to the poet is that the beauty of his beloved. पढ़ा ना हमने, जो सबसे खूबसूरत चीज़ पोइट को खुदा ने दिखाया है वो ये है कि पोइट का मानना है कि वो है मेरी महबूबा की खूबसूरती। ठीक है, क्यों, कैसी खूबसूरती? ये कह रहे कि वो मेरी महबूबा की वो खूबसूरती है that lies in her sweet voice, जो उसकी आवाज़ में खूबसूरती है, उसके बालों की खूबसूरती, उसके आँखों की खूबसूरती, and the red curve of her lips, और उसके रेड कर्व होंठ जो लिप्स हैं, तो वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है पोइट को, दुनिया के हर चीज़ से ज़्यादा खूबसूरत। ठीक है, question number third, to whom do do the words in the last line refer to? Question number third हमारा कहता है to whom do the words in the last line refers to? जो लास्ट लाइन हमारे poem की है वो किसको रेफर करती है, वो किसके बारे में लिखी हुई है। ठीक है, याद है ना, the words in the last line of the poem refers to the beauty of the poet's beloved. जो लास्ट लाइन है poem की, जो उसमें वर्ड्स है वो किसके बारे में लिखे हुए हैं? वो लिखे हुए इसके बारे में beauty of the poet's beloved, जो पोइट की बिलाउड है, जो पोइट की महबूबा है, उसकी ब्यूटी के बारे में लिखे हुए हैं, इसकी खूबसूरती के बारे में लिखे हुए हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है ना यहाँ तक? हाँ, चलो क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। What does poet compare, sorry, why does the poet compare dawn and sunset to slow old tunes? देखो सिंपल है कि ये जो हमारा शायर है उसने क्यों कंपेयर किया है। एक होता है डॉन, यानी कि जब आफताब चढ़ने वाला होता है, जब तुलू होने वाला होता है, एंड सनसेट, जब आफताब गुरूब होने वाला है। तो इन दो चीज़ों को कंपेयर क्यों किया है ओल्ड स्लो ओल्ड टून्स के साथ? समझ में आ रहा है ना? कहने का मतलब है कि जो पोइट है, जो हमारा शायर है, उसने क्यों कंपेयर किया एक सुबह के टाइम को और शाम के टाइम को किसके साथ? स्लो ओल्ड टून्स, जो पुराने स्लो टून्स हुआ करते थे उनके साथ क्यों किया। ठीक है, तो चलो आंसर की ओर चलते हैं। हाँ, in the old times the tunes were played slowly in a classical way from low tone to high tone. क्या कहता है ये? कहता है इन द ओल्डन टाइम्स, जो पुराना टाइम हुआ करता था ना, the tunes were played slowly, तब जब ये टून्स प्ले करते थे वो कैसे करते थे? स्लोली करते थे इन क्लासिकल वे। ठीक है, कैसे स्लोली करते थे? मतलब कि जब टून की शुरुआत होती थी पहले स्लोली होता था, फिर आहिस्ता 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 वो हाई लेवल पे जाता था। ठीक है, तो इसलिए द पोइट कंपेयर्स, इसीलिए क्या किया पोइट ने कंपेयर किया है डॉन यानी कि सनराइज, जब आफ्ताब तुलू होता है, जब सूरज तुलू होता है तो उसको डॉन सनराइज जो होता है, तो इसलिए पोइट ने डॉन को कंपेयर किया है सनराइज के साथ, यानी कि सुबह सवेरे आफ्ताब तुलू हो जाता है, फिर And the sunset to these tunes because the sun rises and sets slowly like the old, like the, like these old tunes, ठीक है। तो क्या होता है, तो पोइट ने कंपेयर इसलिए किया है ताकि जो हमारा सनराइज़ होता है, ठीक है, जो हमारा सनराइज़ होता है सुबह सवेरे जो सनराइज़ होता है हमारा, तो उसको एक कंपेयर किया है डॉन के साथ, यानी कि स्लोली स्लोली शुरुआत होती है दिन की, फिर आहिस्ता आहिस्ता दिन भर आफ्ताब जो हमारा सूरज है, जो सन है, वो आसमान के इर्द गिर्द घूमता रहता है। फिर क्या होता है, और शाम को जब सनसेट हो जाता है तो स्लोली स्लोली होता है, ठीक है, मतलब अचानक नहीं होता है, एकदम से नहीं होता है, ठीक है। तो इसीलिए इसने कंपेरिजन किया है। फिर this kind of poetic device is used by the poet in the poem, ठीक है। तो this is a kind of poetic device. ये क्या है, ये एक पोएटिक डिवाइस है जो पोएट ने यूज़ की है अपने इस poem में, यानी कि Beauty में, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। हाँ, तो पोएटिक डिवाइस क्या होती है, आई होप आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो कमेंट कीजिएगा, I will make you understand that what actually poetic device is. हाँ, slow tunes are soothing and soft, they make people happy. अब इनको कंपेयर क्यों किया, किया गया है स्लो ट्यून्स के साथ? इसलिए स्लो ट्यून्स के साथ इनको कंपेयर किया गया है ताकि जो स्लो ट्यून्स होते हैं ना, एक तो वो सूदिंग होते हैं, ठीक है, एंड सॉफ्ट, वो दिल को बहलाने वाले होते हैं, वो खुश करने वाले होते हैं। They make people happy. Slow tunes क्या करते हैं, लोगों को खुश करते हैं, लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसीलिए पोइट ने कंपैरिजन किया है, कंपेयर किया है क्या, dawn and sunset to slow old tunes, ठीक है। हाँ, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, how does God, God's creation appears to the poet. Question number five हमारा है कि ये जो खुदा की क्रिएशन है, ये जो खुदा ने पैदा किया है इस दुनिया को, शायर को इस, ये जो खुदा की क्रिएशन है शायर को कैसी दिखती है, शायर किस नज़रिए से इसको देखता है, समझ में आ रहा है ना, शायर किस नज़रिए से इसको देखता है। तो हमें पता ही है, जैसे हमने poem में पढ़ा है, शायर को लगता है कि बस there is everywhere my, there is everywhere the beauty of my beloved and there is nothing more than that. Whatever God has created is special, that's only the beauty of my beloved, the beauty of her hair, voice and eyes and her curved lips. Haven't we read it? We have completed it already. So now let's go for the answer. To the poet, God's creation appear as loveliest things of beauty in his beloved.
तो पोइट को क्या लगता है? पोइट को लगता है जो खुदा ने क्रिएशन किया है, जो खुदा की पैदाइश है, जो खुदा ने पैदा की है, ठीक है, क्या है वो ये है कि the loveliest thing of beauty in his beloved. God, God's creation जो है, पोइट शायर को लगता है कि खुदा की जो ये कुदरत है, खुदा ने पैदा किया है इस खूबसूरती को, तो क्या किया कि कह रहा कि सबसे ज़्यादा खूबसूरत चीज़ खुदा ने अगर पैदा किया है तो वे मेरे महबूब की खूबसूरती को पैदा किया है। As he finds his creation in her voice, जैसे हमने पढ़ा है, उसको लगता है कि खुदा की इतनी अच्छी क्रिएशन अगर देखा जाएगा तो वो मेरे महबूब की आवाज़ में है, मेरे महबूब की आँखों में है, मेरे महबूब के बालों में है, ठीक है, और कहाँ पे है? And the red curved of her lips, और जो मेरे महबूब के रेड कर्व्ड लिप्स हैं वो इतनी ज़्यादा खूबसूरत हैं कि खुदा की, सच में खुदा की सबसे अच्छी क्रिएशन है, सबसे खूबसूरत क्रिएशन है, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। I hope you understand. हाँ, अब थोड़ा देखते हैं लिटरेरी डिवाइस के बारे में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, what does the poet mean by the song of the blossoms. ठीक है, देखो ये थोड़े लिटरेरी डिवाइसेस होते हैं, पोइट शायर का अपना अपना अंदाज़ होता है, वरना अगर देखा जाएगा जो कलियाँ होते हैं वो थोड़ी ना सॉन्ग, वो थोड़ी ना वो सिंग सॉन्ग करते हैं, मतलब करते हैं, वो गाते वाते कुछ भी नहीं है, लेकिन बस पोइट का नज़रिया होता है। जैसे मैंने आपको पहले कहा ये romantic poem, poem है। अगर हम वर्ड्सवर्थ के बारे में बात करेंगे वो romantic poem था, वो romantic पोइट था, वो नेचर के बारे में बात करता है, नेचर की ब्यूटी को दिखाता है, ठीक है। तो इसी तरह से ना ये जो हमारा राइटर है, इसने जो हमारा पोइट है, इसने कंपेयर, कंपैरिजन किया है, ठीक है। तो चलो देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन को समझते हैं। What does the poet mean by the song of the blossoms? जो हमारा शायर है उसका क्या मतलब है ये कहने से सॉन्ग ऑफ द ब्लोजम्स, ये ब्लोजम है इसका क्या सॉन्ग है, ठीक है, इनका सॉन्ग, इनके सॉन्ग से, इनके गीत से क्या मतलब है उसको, ठीक है। तो चलो आंसर देखते हैं। आंसर है हमारा the song of the blossoms is the fluttering of the leaves of the flowers when the air blows through them. देखो क्या मतलब है इसका। इसका मतलब है जबकि हवाएँ चलती है ना, जब हवाएँ चलते हैं वो पत्तों को हिलाती है। जो फ्लावर होते हैं, जो फ्लावर्स के साथ पत्ते होते हैं, जब हवाएँ चलते हैं तो हवा के ज़रिए से जो पत्ते हैं वो हिलते हैं, ठीक है, वो हिलते हैं तो हिलने के साथ साथ थोड़ा सा आवाज़ भी निकल जाती है। तो उस हिलने वाली आवाज़ को जब ये हवा आ जाती है तो उनके साथ टकरा जाती है ना, तो उस आवाज़ को पोइट ने कंपेयर किया है, पोइट ने ये मतलब निकाला है कि वो होता है सॉन्ग ऑफ द ब्लूज। मुझे जो कलियाँ हैं जब इनके साथ हवाई टकरा जाती हैं तो जो आवाज़ वहाँ से आती है ना, तो उसको कहते हैं सॉन्ग ऑफ द ब्लूज, यानी कि ब्लूज गाते हैं, ठीक है। हाँ, the sound may be so caused by the buzzing of bees When they collect nectar, it symbolizes the beauty of the sound. ये कह रहा कि इतना ही नहीं होता। अब माना कि हवाई जब आती है, हवाई इनसे गुजरती है तो तब आवाज़ निकलती है तो वो सॉन्ग हो गया। इतना ही नहीं हो सकता, ये भी हो सकता है कि ये जो हमारे बीज होते हैं, ठीक है, बीज होती है ना, हनी बीज जैसे होती है, ठीक है, जो बीज होते हैं जब वो इन कलियों के ऊपर बैठती हैं, क्या करने के लिए, टू कलेक्ट their nectar, जब वो अपने जाम को जमा करते हैं। आपने देखा होगा जो हनी बीज होते हैं वो फ्लावर पे बैठते हैं, ठीक है, तो वहाँ से क्या करते हैं, वो कलेक्ट करते हैं नेक्टर, वो जाम पीते हैं वहाँ से, ठीक है, फूलों का जाम पीते हैं। तो क्या करता है, it symbolises the beauty of sound, यही हमें दिखाता है कि इसको कहा जाता है ब्यूटी ऑफ साउंड, यानी कि वो वाला साउंड है जो ब्यूटी का साउंड है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत साउंड होता है, ठीक है। ठीक है, तो मैंने आपको पहले कहा है कंपैरिजन होता है। तो right now we are talking about the literary devices of the poet, ठीक है। तो ये पोइट, पोइट में ऐसा खासियत होती है, वो कंपैरिजन करता है चीज़ों को दूसरे चीज़ों के साथ। तो चलो क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में कहता है what is the contrast between the last line and the rest of the poem, what does it suggest. देखो अच्छा सवाल है, बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, आपने अच्छे से पढ़ा भी होगा, समझा भी होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन हमें कहता है व्हाट डज, अच्छा what is the contrast, contrast the opposite, यानी फ़र्क क्या है, ठीक है, अपोजिट क्या है, फ़र्क क्या है, किसके बीच में, between the line, between the last line and the rest of the poem. कहने का मतलब ये है, क्वेश्चन हमें कहता है कि ये जो सारी पोम है, ठीक है, उस पोम में और पोम के लास्ट लाइन में क्या फ़र्क है, ठीक है, इनमें क्या अंतर है, क्या फ़र्क है, क्या कंट्रास्ट है, अपोजिट क्या है, मतलब कि सारे पोम के बारे में, सारे पोम में किस बारे में बात हो रही है और जो लास्ट लाइन है पोम की उसमें किस बारे में बात हो रही है, इसमें कौन सा डिफरेंस है, क्या दिखता है आपको, व्हाट डज इट सजेस्ट, ये आपको क्या सजेस्ट करना चाहता है, ठीक है, ये जो लास्ट लाइन है हमारे पोम की ये क्या सजेस्ट करना चाहती है। तो चलो आंसर की ओर चलते हैं। There is a comparison between the last line and the other lines of the poem. First six lines describes the creation of the natural beauty of God in the world experienced by the poet, while the last line describes the beauty of his beloved is the loveliest creation of God. तो क्या कहता है, ये कहता है कि जो सारी जो लास्ट पोम है, जो लास्ट पोम है, जो सॉरी जो लास्ट लाइन है हमारी पोम की, तो उसको कंपैरिजन किया है बाकी लाइन्स के साथ, जो पोम के बाकी लाइन्स हैं उनके साथ कंपैरिजन किया है। जो फर्स्ट सिक्स लाइन्स को अगर हम देखा जाएगा तो उसमें क्या दिखाता है, उसमें डिस्क्राइब किया गया है, उसमें दिखाया गया है creation of the natural beauty of God, जो खुदा ने नेचर को पैदा किया है उसकी कितनी खूबसूरत है, उसकी कितनी अच्छाई है, वो कितना खूबसूरत है, वो कितना इम्प्रेसिव है, कितना अट्रैक्टिव है, ठीक है। तो ये सब कुछ पोइट ने देखा है और लास्ट लाइन में डिस्क्राइब करता है ये सब कुछ देखने के बावजूद जब लास्ट लाइन में हम देखते हैं तो पोइट ने वहाँ क्या कहा, the beauty of his beloved is loveliest thing God has created in the world. तो वहाँ उसने देखा कि अगर देखा जाएगा, मैंने सब चीज़ों को देखा है जो खुदा ने पैदा किया है नेचर के बारे में जब हम बात करते हैं, लेकिन अगर हम देखते हैं कि लास्ट लाइन में पोइट कहना चाहता है कि सारी चीज़ों को मैंने बिल्कुल अच्छे से देखा है, करीब से समझा है, लेकिन जब मैं लास्ट लाइन के बारे में बात करता हूँ तो वहाँ पोइट ये कहना चाहता है कि खुदा ने बेशक बहुत सारी चीज़ों को पैदा किया है, बेशक वो बहुत सारे खूबसूरत है, लेकिन खुदा ने सबसे ज़्यादा खूबसूरत एक चीज़ पैदा किया है, वो है the beauty of my beloved, वो है मेरी महबूबा की खूबसूरती, ठीक है, वो है मेरी महबूबा की खूबसूरती, ठीक है। The entire poem praises the beauty of the nature except for the except for the last line that praises the beauty of the poet's beloved that line in her voice, that lies in her voice, hair, eyes and the red curved lips. ये कह रहा है कि सारी के सारी poem में अगर देखा जाएगा तो उसमें प्रेज किया गया है, तारीफ़ किया गया है ब्यूटी ऑफ नेचर, जो नेचर की खूबसूरती है, कुदरत की जो खूबसूरती है उसको प्रेज़ किया गया, उसके बारे में उसको तारीफ़ किया गया, उसको बहुत ज़्यादा प्रेज़ किया गया कि खुदा ने इतने अच्छा किया है। हालांकि अगर देखा जाएगा इसके अपोजिट में जो लास्ट लाइन है तो उसमें पोइट जो है वो बहुत सारे प्रेजेस करता है, वो बहुत सारे तारीफ़ करते हैं अपने महबूब के, अपने महबूब की खूबसूरती का, ठीक है। सारे poem में होता है ब्यूटी ऑफ नेचर के बारे में बात, और जो लास्ट लाइन है तो उसमें बात हो रही है ब्यूटी ऑफ बिलाउड, ठीक है, जो बिलाउड की ब्यूटी है तो उसके बारे में बात हो रही है। तो किस ब्यूटी के बारे में, तो शायर का मानना है जो ब्यूटी उसके महबूब की आवाज़ में है, उसके बालों में खूबसूरती जो है, उसकी आंखों की खूबसूरती और उसके रेड लिप्स की खूबसूरती, ठीक है। तो चलो थोड़ा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा डिस्कस और करेंगे। हाँ, फिर it suggests that nothing is more beautiful than love. अब देखते हैं हमें क्या सजेस्ट करता है, क्वेश्चन भी आ सकता है, ठीक है। Although the creator is one, but the person or the thing you love seems more beautiful than the things you have seen in your life. It's well said, the beauty lies in the eyes of the beholder. ठीक है, तो क्या है, फाइनली हम कंक्लूड कर सकते हैं इस बात से कि ये जो लास्ट क्वेश्चन है, ये जो poem है, जो मतलब कि, उम, इसमें कंपैरिजन किया गया है, इसमें जो डिफरेंस है, पहले के सिक्स लाइंस अलग हैं और लास्ट जो लाइन है वो बिल्कुल अलग है, तो ये हमें सजेस्ट करता है, ये हमें सजेस्ट करता है एक चीज़ क्या है, it suggest that nothing is more beautiful than love. ये हमें ये सजेशन देता है कि प्यार से खूबसूरत कोई चीज़ नहीं होता, सबसे ज़्यादा खूबसूरत अगर चीज़ अगर देखा जाएगा तो that's love, nothing over than that. सिर्फ मोहब्बत है और कुछ भी नहीं है। ठीक है, क्या कह रहा है? Although the creator is one, हालांकि अगर देखा जाएगा जो खुदा है, क्रिएटर इज वन, खुदा है वो एक ही है, पैदा करने वाला एक ही है, हर कोई चीज़ खूबसूरत पैदा किया है उसने। But the person और the thing that you love seems more beautiful than the things you have seen in your life. लेकिन होता क्या है, खुदा ने पैदा सब चीज़ों को किया है, नेचर, नेचर को भी खुदा ने पैदा किया है, इंसान को भी किया है। जैसे कि यहाँ देखेंगे तो जो शायर, जो शायर की बिलाउड है, महबूबा है, उसको भी खुदा ने पैदा किया है। लेकिन कहने का मतलब ये है कि यह हमें सजेस्ट ये करता है कि अगर कि पैदा करने वाला एक ही होता है, लेकिन जो इंसान किसी चीज़ को ज़्यादा मोहब्बत करता है ना, ज़्यादा चाहता है ना, ज़्यादा प्यार करता है ना, तो उसको सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल दुनिया में वही चीज़ लगता है, उसको सबसे ज़्यादा खूबसूरत दुनिया में वही चीज़ लगता है और कोई भी चीज़ नहीं लगता। तो इट्स वेल सेड दैट, इसलिए अच्छी एक कहावत कही गई है, तो वो क्या है, वो ये है कि अच्छा, तो इसलिए एक अच्छी सी कहावत है, वो ये है कि अच्छा, एक अच्छी सी कहावत है वो ये है कि the beauty lies in the eyes of the beholder. जो खूबसूरती है वो उसकी आंखों में होती है जो देखने वाला होता है। देखने वाला का अंदाज़ किसके और कैसा होगा, उस वैसे ही खूबसूरती इंसान को दिखती है। ठीक है, खूबसूरत चीज़ों को इंसान वैसे ही देख सकता है जैसे वो इन चीज़ों के कितना चाहता है, कितना उनके खुलूस है, कितना उनसे मोहब्बत करता है। तो इसीलिए जो ब्यूटी है, जो खूबसूरती है, वो इस इंसान की आंखों में होती है जो जैसे देखता है। ठीक है, जो देखने वाला होता है। I hope you enjoyed the class. Students, don't forget to subscribe, share and like. Please subscribe my channel. If there is any doubt, please leave a comment. I will make you understand once again. I hope you enjoyed the class. Best of luck. Thank you.